दर्शकों, हम सूर्य के साथ बाकी ग्रहों की युति की चर्चा कर चुके हैं। आज उसी चर्चा में हम बात करेंगे सूर्य और राहु की युति की। यानी जब सूर्य और राहु एक ही घर में या एक ही भाव में एक साथ बैठ जाएं या सूर्य के घर में राहु बैठा हो तो ये जातक को कैसा फल देते हैं। सूर्य और राहु का एक साथ होना जन्मपत्री में Grahan yog बना देता है। कुंडली के जिस भाव में ये योग बनता है उस भाव से संबंधित शुभ फलों में ये कमी ला देता है। लेकिन बहुत बार सूर्य और राहु की युति से जातक को राजनेता तक बनते हुए देखा गया है। दर्शकों, सूर्य और राहु की युति नकारात्मक प्रभाव जातक पर डालती है। सूर्य और राहु की युति जिस जन्म कुंडली में हो उस जन्म कुंडली में सूर्य को दुर्भाग्य का सूचक माना गया है, जिसके कारण जातक को कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है। यह योग जीवन में बहुत बड़ा संघर्ष दे देता है, यानी जातक को हर मोड़ पर, हर कदम पे जीवन में सिर्फ संघर्ष करना होता है। इतनी परेशानियों की वजह से जातक कभी-कभी निराश भी हो जाते हैं, क्योंकि उन्हें मेहनत करने के बाद भी सफलता मिलने में बहुत ही कठिनाई आती है। यह युति जातक के संबंधों पर भी गहरा असर डालती है। जातक की अपने दोस्तों से, रिश्तेदारों से, परिवार के संबंधियों से हमेशा अनबन रहती है। Grahan yog के कारण जातक के परिवार में लड़ाई झगड़े होते रहते हैं, घर में अशांति बनी रहती है। ऐसे जातक को अपने परिवार से दूर भी रहना पड़ सकता है। अब जिस घर में सूर्य भी बैठा हुआ हो और राहु भी उसी घर में उसके साथ विराजमान हो तो ये योग बन जाता है। या फिर सूर्य जिस घर में उस घर में राहु की छाया पड़ रही हो, दृष्टि पड़ रही हो, तो यह योग pitar dosh के बराबर भी बनता है। इसे pitar dosh भी कहते हैं। सूर्य को पिता का कारक भी माना गया और जब यह योग कुंडली में बन जाता है तो जातक को अपने पिता का सुख नहीं मिल पाता। इसके कारण कुछ भी हो सकता है, या तो वह पिता कहीं दूर रहने लगे या पिता से अनबन हो जाए। साथ ही ऐसे लोगों को सरकारी दंड मिलने की संभावना बनी रहती है, यानी कानूनी पचड़े में पड़ने की भी संभावना रहती है। ऐसे जातकों का पिता का स्वास्थ्य खराब रहता है। कई बार तो पिता का उपचार कराने के बाद भी स्वास्थ्य में कोई लाभ नहीं पड़ता। सूर्य और राहु एक दूसरे के शत्रु ग्रह माने जाते हैं। जहाँ सूर्य ग्रह को ग्रह का राजा है, वहीं राहु राक्षसों का राजा माना जाता है। यह बात तो हम हमेशा से जानते हैं कि देवता और राक्षसों की आपस में कभी नहीं बनती। सूर्य उजाला का प्रतीक है, राहु अंधकार का प्रतीक है। सूर्य भगवान है तो राहु राक्षस है। ऐसा भी माना जाता है कि राहु खुद को सूर्य में परिवर्तित कर लेता है, जिसके कारण सूर्य का प्रभाव कम हो जाता है और राहु का प्रभाव कुंडली में बढ़ जाता है। यह असर कम से कम जातक की कुंडली में 35 वर्ष तक तो रहता ही है। इसके बाद यह धीरे धीरे घटना शुरू हो जाता है और वास्तविक सूर्य चमकता है। जिन जातकों की कुंडली में ये योग है वह आमतौर पर अहंकारी होते हैं, घमंडी स्वभाव के होते हैं। इस ग्रहण से बचने के लिए उपाय करें। उपाय करने से ये योग अपना असर कम कर देता है और राहु भी शांत रहता है। राहु को शांत करने के लिए जातकों को किसी जरूरतमंद की सहायता करनी चाहिए, सूर्य मंत्र का जाप करना चाहिए, नारायण मंत्र, गायत्री मंत्र और गुरु मंत्र का भी जाप करना चाहिए।
इसके साथ ही साथ आय के साधनों में वृद्धि होने लगती है और अशुभ प्रभाव धीरे धीरे दूर होने लगते हैं। जातकों को अपने जीवन में मान सम्मान पाने के लिए या मानसिक शांति के लिए विष्णु भगवान की तो पूजा अवश्य ही करनी चाहिए। रोज दीपक भी जलाना चाहिए, यानी रोज दीपक भी प्रज्वलित करें। ऐसा करने से जातक के स्वास्थ्य पर अनुकूल प्रभाव पड़ता है और मान सम्मान में वृद्धि होती है। जातक को ज़्यादा से ज़्यादा पूजा पाठ करनी चाहिए जिससे राहु शांत रहे। गरीब लोगों की मदद करे। ऐसे करने से जातक के जीवन में खुशहाली आ सकती है। यदि कोई जातक अपनी नौकरी में प्रमोशन या नौकरी चाहता है तो सूर्य ग्रहण के समय सूर्य के मंत्रों का जाप करे, कपड़ों का दान करे। ऐसा करने से बहुत अच्छा रहता है।